हेलो अब्रियों बेलकम बैक देखे हिलाबाद हाई कोट एरो की टेस्ट सीरीज चल लही थी यह है टेस्ट नमबर ठर्टी 120 के लगए उसमें प्रशन होंगे और यह टेस्ट है सामाने दिन से देखे बहुत सारे स्टूडेंट ने कमेंट किया है कि सरक्यार टेस्ट का लेवल तो पहले सी एजी रखा था हमने धीरे धीरे टेस्ट का लेवल जो है इंप्रूब किया है इंक्रीज किया हर्ट किया है तो सारे के सारे जो टेस्ट नहीं प्लेलिस्ट बनाकर प्लेलिस्ट की जो समिक्षा धिकारी की प्लेलिस्ट बनाकर उसमें साहिक समिक्षा धिकारी की या इलावाध हाई कोट यारू की प्ले लिस्ट के नाम से उसमें पढ़ी हो उसमें जाके उसको देख लो देखिए प्रसन कोई भी इजी नहीं होता अगर गलत हो गया ना कुछ प्रसन उसमें इजी होंगे बाकि ठीक टाक उनका लेवल है देखिए इसका लेवल काफी अच्छा है जो एक्जाम में आपको इसी तरह के बहुत सारे प्रसन मिल जाएंगे तो इस टेस्ट को जरूर लगाना वो इसी तरह के छेसार टेस्ट आने वाले है जो आपका बह नमबर 59 और 60 पहला प्रसन क्या है इंदिरा जो नहर है वो कहां से निकलती है राजिस्थान की कुछ चार ओप्सन है दूसरा है किस राजमी बंजर भूमी का जो छेत्रफल है वो सरवादी गए तो जली सा अपना आंसर जो कमेंट वोक्स पर दे दीजी वागी आंसर इनका अगये तो पता चली जाएगा आपको तो चली स्टार्ट करते हैं ज्यादे समयना गवाते हुए टेस्ट नमबर 30 इलावा धाई को टेयर को चली पहला प्रसन है तेकि 16 प्रसन से इसलें स्टार्ट करें क्योंकि इसमें एक क्रमांग एक से वो पंदर तक जो प्रसन थे वो स प्रसन थे मतलब थोड़ी सी जीएस थी थोड़ी सी मैज थी उनको हटा दिया है के बल फोट जीएस पर फोकस करेंगे इस टेस्ट में तो चलीए पहला प्रसन है भारत में कितने उच्छ नहीं हैं 19 हैं 20 हैं 24 हैं या 22 हैं मतलब यह करेक्ट टांसर क्या हो जाएगा करेक्ट टांसर हो जाएगा 24 क्या 24 सही है बरतमान में 24 उच्छ नहीं रहा है क्या गलत मैं यहीं देख रहा तो कौन-कौन सो रहा कौन-कौन जगरा है देखिए बरतमान में ना तो 19 हैं ना 24 हैं ना 20 हैं ना 20 हैं बरतमान में हो गए हैं उच्छ नहीं हैं 25 कितने हो गए हैं 25 मां आंत्रप्रदेश उच्छ नयाले है अभी तक हमारे कितने उच्छ नयाले थे 24 उच्छ नयाले थे याद रखना ये चलिए अगला प्रशन सत्रवा संसत के दोनों सद्नों में किसी भी कारवाई में भाग ले सकता है कौन ले सकता बताईए तो ये ले सकता है महा नयायवादी कौन महा नयायवादी ये इसको बोलते हैं Attorney General of India किस संभिधान में है ये अनुछेद 76 किस में है अनुछेद 76 महादी वक्ता कौन होता है महादी वक्ता होता है राज को कानूनी विश्यो पर सला देने वाला महा नयायवादी कौन होगा केंद सरकार को कानूनी विश्यो पर सला देने वाला उमीद है समझ में आ गया हुआ अगला प्रशन राजय पालों के संदर में निम्लिक कत्मों से कौन सा कत्न सही नहीं है चले एक करका देखते हैं क्या क्या बोल राए स्टेट्मेंट बहराजी की विधाईका का अंग होता है बहराजी की विधाईका का अंग होता है करेक्ट है बहराजी की विधाईका का अंग होता है बहराजी की विधाईका का अंग होता है बहराजी की विधाईका का अंग होता है ये गलत है, बेह नहीं कर सकता माप क्योंकि मृत्युद्रणी की सहमा को जो माफ करते हैं वो भारत की राश्टपती करते हैं अब राजेपाल क्या कर सकता है मृत्युद्रणी की सहजा में देखे उसका वो परिहार कर सकता है अनिश्चित काल के लिए उसको टाल सकता है यह कर सकता है, वो माफ नहीं कर सकता याद रखना important, अगला प्रशन है भारत के सम्विधान में किस अनुछेद में अस प्रश्चता समाप्त की गई है तो किस में की गई है, अनुछेद 17 में की गई है important है, और repeated भी जाएगा 20 का, अनुछेद 17 में है अगला प्रशन है, पहले बित्तायोग के अध्यक्स कौन थे बताइए कौन थे, तो ये थे, केसी नहीं होगी कौन थे, केसी नहीं होगी देखे, ये कुछ प्रशन इस तरह से हैं, इनको तो आव अच्छे सारे के सारे तैयार करी लेना, जैसे पहले बित्तायोग के अध्यक्स कौन थे, पहले प्रधान मंत्री कौन, पहला मुख्य मंत्री कौन, मदला गर उत्तर प्रदेश का, पहला राजेपाल कौन उत्तर प्रदेश का, पहले राश्टर पती कौन उपराश्टर पति कौन भारत के प्रधान मंतिरी सभी को पता है, तो इस तरह से प्रश्ञ कभी पूछ लेता है, अगला प्रश्ञ है, उच्छतम नियाले के प्रथम मुख्य मंतिरी के पदपर नहीं रही है, नंदनी सत्यार्थी, जानकी रामचंद्रन, सासी कला, का कोड कर या इन में से कोई नहीं बताइए क्या हो जागा थेश का अंसर 23 का अंसर हो जागा यहाँ पर D क्योंकि यह सारी की सारी प्रधानवंतिर रही है तो इन में से कोई नहीं हो जागा राजसभा का अध्यक्स कौन होता बताइए राजसभा कादिक्स कोन अता है? सभी को बतागो उपराश्ट पती होता है कोन अता राजसभा कादिक्स? उपराश्ट पती अगला प्रेस नहीं जम्मू कश्मीर की बिधान सभा की अबदी कितनी है? बताइए कितनी है जम्मु कस्मीर की बिधन सबगी अबदी देखे जो भारत के उंतिस राज जैना उनकी सबकी अधिकतर की जो अबदी है वाँच वर्स है जो बहाँ जो मुख्यमंत्री का बनता है वो पाँच वर्स के लिए बनता है तो जम्मू कस्मीर की कितनी है बताइए जम्मू कस्मीर की है छे बर्स एक बर्स जाद है याद रखना इसको कितनी है जम्मू कस्मीर की छे बर्स चलिए अगरा देखते हैं भारत में पंचायती राज कब प्रारम किया गया था कब प्रारम किया गया था पंचायती राज चुनाब आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है बताए कौन करता है भारत का राष्ट्रपती कौन करता है भारत का राष्ट्रपती कौन करता है भारत का राष्ट्रपती देखे मैं थोड़ा एक जल्दी से डेटिल में बता देता हूँ आपको भारत के जो राष्ट्रपती है वो किन-किन की न्युक्ति करते हैं, देखिए वो महानयाइबादी की करेंगे न्युक्ति, और वो करेंगे, नेंतर के वा महाले का परिक्षक की भी करेंगे, वो प्रधान मंत्री की वो न्युक्ति करते हैं, राज्यों के राज्यपाल की वो न्युक्ति करते हैं, और जो सीङ्युकत धिभेसन की अध्यक्स था जो सीधियृ सप्रे प्यूर square को इल снद द सकते हैं अधिक भॉल रहाया है कितने हो सकते हैं देखे लोग समय तो अधिकतर हो सकते हैं अधिक tina हो सकते हैं 552 कितने होते हैं हो सकते हैं 552 अब 552 कौन कौन हो सकते हैं देखें 530 तो राज्यों से लिए जाते हैं 530 जो हैं 29 राज्यों से आएंगे और जो 20 आएंगे वो केंसासित प्रदेश्चों से आएंगे कितने 20 अब जो दो बचे वो राष्ट पदी चुनेंगे एंगलो अंडियन या आंगला भर्तिय समुदाय के लोग तो जोड़ दो इनको कितने होगे 530 में 20 जोड़ा 550 दो जोड़े 552 कितने 552 इसलिए याद रखना इंपोर्टन्ट है अगला प्रशन है उन्तिसमा इंटो की कृतिम मोदी ये जिसको बोला जाता है इंटो की कृतम गोदी ये जिसको बोला जाता है डॉक्यार्ड बाला एक मातर सिंदो इस्थल कौन सा है बताईए डॉक्यार्ड बाला एक मातर सिंदो इस्थल कौन सा देगी है वो है लोथल क्या है लोथल कहाँ पर है लोथल गुजरात में सिंदु घाटी सब्वेता का नगर पानीपत की दूसरी लड़ाई किन के बीच होई थी इस तरह से प्रशन पूछ लेका बदाए किसके बीच होई थी पानीपत की दूसरी लड़ाई ये होई थी अकवर और हैमू के बीच अक्वर औरहेमू के बेच कौन जीता था इसमें अक्वर जीता था इसमें चलिए अगला प्रशन देखते हैं कितने प्रशन कुम्लीट होगे हमारे तीस होगे 31 में पर आते हैं अब यह है 31 में देखिए क्या कहता है 31 में 8 अगस्त 1942 भारत एतिहास में महत्तपूर्ण है क्योंकि सभी को पताओगा भारत छोड़ो आंदोलन के लिए क्यों है भारत छोड़ो आंदोलन के लिए अगला प्रशन है बिम्बिसार के समय में मगद की राजधानी कौन सी थी बताईए कौन से थी बिम्बेसार के समय मगत की राजदानी ये थी राजग्रह कौन से थी राजग्रह या जिसको बोला जाता है पाटली पुत्र अगला प्रशन है अंतिम मुगल समराट कौन था देखिए इंपोर्टन प्रशन है और इजी भी इसको तो कम से कम छोड़ना पर जाने मत देना रोलेक टेक्ट में गांधी ची ने 1919 में सत्यागर किया था अगला प्रश्ण है 1885 में भारती राष्टी कॉंग्रेस का परता मिदिवेशन किस स्थान पर हुआ था देखे सबको पता होना चाहिए बंबई में हुआ था इंपोर्टन था और इसी भी अगला 1857 का बिद्रो सर्वत्हम कहां प्रारंब हुआ था तो यह था मेरट में किस ने किया था कमेंट में लिख कर बताना रिगवेदिक आर किस भासा का परियोग करते थी बताए किस भासा का परियोग करते थी रिगवेदिक आर जो थे वो संस्क्रित भासा के प्रयोग करते थी असोक के कलिंग पर कब आकर्मन किया असोक ने कलिंग पर कब आकर्मन किया बताये जल्दी 38 नमबर का प्रस्ण है और important प्रस्ण है ये किया था 261 इसा पूर्व कब किया था 261 इसा पूर्व नेक्स प्रशन की तरह बढ़ते हैं 49 नमबर का तंजोर में एक पुरसिद्ध मंदिर है राज राजस्वर मंदिर निर्माण बताईए किसने करवाया उसका तंजोर के राज राजस्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया ये करवाया राज राज परथम ने किस ने कर वायाा? सोरी राज-राज प्रथम ने चलिए 80 नमबर के प्रशन पर बढ़ते हैं चालिस फांप प्रशन क्या कहता देखिए हलका से जों मारते हैं इसको शले जी किस मुघल समराट ने नियाई की जनजीर लगवाई? बताइए किसने लगवाई है नयाई की जंजीर एंसी भी कोई जंजीर होती है जहांगीर ने लगवाई थी देखें इंटर लिंक कर लो जंजीर का जहां जा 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 इस तरह से याद हो जाएगा चलिए एकला देखते हैं 41 प्रश्ण क्या कहता है गुर्जर प्रतिहार बंस का संस्थाप कौन था बताइए कौन था सबको पता होना चीए इंपोर्टन एजी नागभट प्रथम कौन था नागभट प्रथम 42 प्रश्ण क्या कहता है कि सुल्तान ने दुत्य सिकंदर की उपा बात कप की गई थी देखे जहां सक्संबत आ जाया ना वो 78 मार देना उसको क्या मारोगे 78 इसवी में की थी इसापूर मार के गलत मत कर देना चलिए अगला प्रश्ण की तरफ बढ़ते हैं 44 नंबर का प्रश्ण है लंबा जाना थोड़ा तेज खीशते हैं बिजय नगर के सासकों में सबसे महान किसे माना जाता है बताई किसे माना जाता है सबसे महान बिजय नगर के सासकों में ये हैं क्रश्ण देव राय अगला प्रश्ण है गांधार महा जनपत की राजधानी कौन सी थी बताईए कौन सी थी गांधार महा जनपत की राजधानी यह थी तक्ष तक्ष शिला कौन सी थी तक्ष शिला देगी 16 महा जन पते हैं सब की राजधानी आपको रटी होनी चाहिए सुबाश चंद्र भोस ने किस बर्स और किस इस्थान पर आजाद हिंद फोज का पुनर गठन किया था बताईए यह किया था सिंगापूर में कब किया था उननिस सो तैतालिस में सिंगापूर में किया था और कब किया था उननिस सो तैतालिस में चली बही आगे बढ़ते हैं 47 पर प्रशन क्या कहता देखते हैं बाल गंगाधर तिलक ने किस अंग्रेजी समाचार पत्त्र का संपाधन किया था इन में से सभी को पताऊना चाहिए माराठा का किया था किसका किया था माराठा का अगला प्रशन देखते है ये कौन सा प्रशन था 47 वह चल वड़ा 45 पाचाओ चल दीज़े देखे इम सिंपल है भगत सिंग सुखदेव और राजगुरु को कफ भासी दी गई थी तो सभी को पताऊना चाहिए 23 मार्च 1931 को दी गई थी तो यहाँ पर गहीं लिखा 23 मार्च 1931 मार्च 1931 इतनी काफी है तो C करक्ठ हो गया अगला प्रशन है किसे देश बंदू के नाम से जाना जाता है देखे दो बंदू है एक देश बंदू और एक दीन बंदू इसमें कन्फियूजन मत हो जाना जो देश बंदू है वो चितरंजन दास है और जो दीन बंदू है कौन है कमेंट बॉक्स में लिख कर बताईए मैं नहीं बताऊंगा अगला प्रशन है निमले कित मैंसे किसने सरपर्थम सती परथा का उनमूलन किया था बताई किसने किया था सती परथा का उनमूलन दखे इनमेंसे एक ही आदमी कर सकता है अकवर शरी आगे बढ़ता है और तो सब निठल ले थे सिभाजी के राजनीतिक गुरू संरक्षक कौन है कौन थे तो ये थे सिवाजी के राजनीती गुरों संरक्षक थे दादा जी कौन देव कौन दादा जी कौन देव important है याद रखना बावनबा प्रशन है किस सिख गुरू की इसलाम धर्म ग्रहन ना करने के कारण और अंजेब ने हत्या कर दी थी बताए किस सिख गुरू की इसलाम धर्म ग्रहन ना करने की कारण और अंजेब ने हत्या कर दी थी तो कौन से नंबर के थे वो और नाम क्या है उनका वो थे तेग बहादुर कौन से नंबर के थे नवे नंबर के इस तरह से भी याद रखना तेख बहादुर की हत्या कर दी थी और अंजयब ने क्योंकि वो सिक्क धर्म नहीं अपना रहे थे अगला प्रशन है सॉरी इसलाम धर्म नहीं अपना रहे थे भारते जलबायू की सर्वस्रेश्ट परिभासा क्या है भारत की जलबायू क्या है रेगिस्तानी जलबायू गलत भूमदे परकार की जलबायू गलत उप कटी बंदी है मानसून जलबायू क्या बताए चल्दी ये भी गलत उशन कटी बंदी है मानसून जलबायू तो भारत की किस परकार की जलबायू है भारत की जलबाईव है ऊच नकटी बंदी है मानसून जलबाईव उमीद है याद हो गया होगा तारे का रंग सूचक होता बताईए किसका सूचक होता है तारे का रंग तारे का रंग जो सूचक होता न उसके ताप का सूचक होता है उसके टेमपरेचर का सूचक होता है इंपोर्टन्ट है चलिए 55 परशन की तरफ बढ़ते हैं बिस्व में एसिया में बिस्व की कितने प्रतिसत जन संक्या का निवास है जो एसिया महादीव है वो बिस्व के कितने प्रतिसत की जन संक्या को पाल रहा है या उसमें योगदान दे रहा है बताए चलिए कितने परसेंट है एसिया में बिस्व की जन संक्या ये है 55 परसेंट 55 परसेंट इंपोर्टन्ट है याद रखना अगला प्रश्ण है निमलिखित पेट्रोलियम उत्पादक देशों में से कौन ओपेक का सदस नहीं है बताए कौन ओपेक का सदस नहीं है इन में से देखिए अलजीरिया भी है इंडोनेशिया भी है नाइजीरिया भी है रुशियन फेडरेशन नहीं है, मतलब रूस नहीं है, तो यही कर्रेक्ट हो जाएगा 56 हो गया है, 57 पर प्रशन के तरह बढ़ते हैं, किधर गया, 57 नमबर यह है, देखे, 57 नमले के तमेंसे कौन सी रूपांतरिट चट्टान है, रूपांतरिट चट्टान हो क्या बोलते हैं, रूपांतरिट या कायंतरिट या मेटामॉर्फिक रॉक नहीं है तो कौन सी रूपांतरिट चट्टान नहीं है, इनमेंसे बताईए चल्दी देखे, चटान कितने प्रकार की होती है, पहले भी बताया था में ने टेस्ट में, तीन प्रकार की होती है, कौन सी? आगने चट्टान दूसरी अवसाधी चट्टान और जब आगने और अवसाधी चट्टान मिलती है तो एक तीस्ती चट्टान का रिन्माणा होता है जिसको बोलते हैं रूपांतरित चट्टान या कायंतरित चट्टान या मेटामॉर्फिक चट्टान सिम्पल से आंसर देतो जली से 57 नंबर का greenite Greenite एक रूपांत्रित या कायंत्रित चटान है क्या साही है आंसर यह 57 का आंसर greenite साही है चलिये साही है आगे बढ़ते हैं अगला प्रशन है थावनों प्रशन देखते हैं क्या कहता है सिंपल है ब़ागेर्टि है भागेर्थी मारकर गलत मत कर देना बहागेर्थी विलंगना पर है, तीहरी बफुशन क जाT बारती हे निकलती है सतलज से कहंने निकलती है राजास्ताइं के इंद्रा नहीर में राजिस्तान के लिए पे無कितव होगला प्रश्चन है भारत का भारत का लगभग दो ती हाई कोईला पाया जाता है कहां पर ब्रह्मपुत्र गाटी में गोदाबरी गाटी में दामोदर गाटी में महानदी गाटी में बताईए टू थर्ड कोईला भारत का कहां पाया जाता है ये पाया जाता है दामोदर गाटी में कहां पाया जाता है दामदर घाटी में यह कौन सा बला पार्ट है अगर यह इंडिया का मैप मान लिया जाए देखिए यह बला पार्ट है इतना अच्छा मैप बनाया है चली नेक्स्ट इंद्रा गांधी नहर को किन नदियों से पानी मिलता है देखिए सिंपल है सतलज का ग्रीन विच माध्य समय से क्या है आगे है या पीछे देखिए आगे पीछे में गलतियां करते हैं साड़े पांच घंटे तो सब रटे रहते हैं जो साड़े पांच घंटे जो हमारा ग्रीन विच से साड़े पांच घंटे आगे है अगला प्रशन है दुरुपतारे की दि कर दीयों के साथ सुस्क गरिश मृ्तु जैसी विसेसताय नमली कि में एक सि किस परकार की जलवायू है क्या पुछ रहा है तेज धूप और गिली सदियों के साथ सुस्क गरिश मृतु किस परकार इर शोंडिय की विसेसता बताईए यह बहुमद्य साग्रे जलबायू, जिसको बोला जता है, मेडिटेरियन जलबायू, अगर फलो के पकणने के लिए सबसे उप्युक्त कौनसी जलबायू, तो भोँमद्य साग्रे जलबायू चलिए कितने हो गए, 65 हो गए, 66 से सुरू करते हैं, यह है 66 देखिए नंबर दिखाए नहीं दे रहे तो मत दिखाए देजिए प्रस्ण देखिए आप निमले कित में से नंबर जरूरी नहीं है पर प्रस्ण जरूरी है निमले कित में से कौन सा बंदर का कच्छ की खाड़ी के पूर्व में है बताईए इनमे से कौन सा बंदर का कच्छ की खाड़ी के पूर्व में है 65 परश्ण का अंसर बताईए यह हो जाएगा द्वारी का बंदर का द्वारी का बंदर का जो है वो कच्छ की खाड़ी के पूर्व में है चलिए आगे बढ़ते हैं और यह 66 नमबर बता यह 65 नमबर था ना तो यह 66 नंबर था इसका आंसर क्या बता दिया मैंने आपको इसका आंसर कांडला हो जागा यार दुवारी का कहा है कांडला निम्लिकित में से कौन सा बंद रगा कच्छी की खाड़ी के पूर में तो सिंपल है कच्छी की खाड़ी के पूर में कांडला बंद रगा कांडला क पर है गुजरात में कांडला अगला बताईए 67 का अंसर लिपुल एक दर्रा कहां सिंपल है उत्तरा खंड में सबको पता होना चाहिए लिपुल एक दर्रा नेक्स्ट है पूछ सकता है उत्तर प्रदेश के पेपर में पडूसी देश कौन से समुद्र पत्तन राउ केला स्टी प्रदेश में है हल्दिया कहां पर है नहीं बताऊंगा कमेंट मॉक्स में लिखे बताईए फिलाल आप आंसर बताईए जली से 67 का आंसर राउ केला सयंत्र के सबसे निकट है देखिए सिंपल है छट्टी जड़ के सबसे निकट पारादीप होगा क्योड़ी साम है तो एक क्या करेक्ट हो जाएगा इसका एक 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 प्रश्न प्रस्न अब इक कांट कर लेते हैं हम 65 है ना वो तो 67 65 है तो हाँ ये 66 हो गया इस 67 हो गया 68 नंबर का प्रश्न है ये तो सही है भही इसका आंसर पारादीप ही है चलिए भही 69 पे आजाओ अब बागवान कर्शी पैदा की जाती है बताईए बागवान करशी कैसे पैदा की जाती है केवल खादे फसले होती है बागवान करशी में खादे तर फसले होती है चारा फसले होती है नगदी फसले होती है तो बागवान करशी जो होती है उनमें केवल बागवान बागान करशी बोला भागवान नी बागान करशी जो पैदा की जाती है कि अबल खादे फसलों में या नगदी फसलों में तो करक्ट टांसर हो जाएगा नगदी फसलों में बागान करशी जो होती है वो नगदी फसलों से उसका मतलब होता है अगला प्रस्षन देखते हैं जैसे जैसे समुद्र तल से उंचाई बढ़ती है तापमान बताईए क्या होता है तापमान के साथ जैसे जैसे समुद्र तल से उंचाई बढ़ती है तापमान क्या होता है घटता है बढ़ता है पहले घटेगा फिर बढ़ेगा उचाई में परिवर्तन का कोई प्रभाप नहीं पढ़ता देखिए जैसे जैसे समुद्र तल से उचाई की तरफ जाते हैं न उपर की तरफ तो वैसे वैसे जो तापमान है न वो घटता है क्या करता है तापमान घटता है इंपोर्टन्ट है याद रखना चले भी आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्ण है काले बन पाए जाते हैं बताइए कहां पाए जाते हैं काले बन रूस में पुर्टगाल में जर्मनी है रोमानिया में तो देखिए काले बन जो पाए जाते हैं जर्मनी में कहां पाई जाते हैं काले बन जर्मनी में चलिए अगला प्रशन की तरह पढ़ते हैं अगला प्रशन क्या कहता है मार्च के माह में निमलिकित में से किस छेत में सरबादिक तापमान रहता है बताईए मार्ज के माह में किस शेत में सरवादिक ताप मान रहता है तो ये रहता दक्षिन भारत के पठार एवं दक्षिन एवं मध्यभाग में कहां पर दक्षिन भारत के पठार एवं दक्षिन एवं मध्यभाग में जो है सरवादिक ताप मान रहता है अगला प्रशन है निमलिकित में से कौन सी नहर बाल्टिक सागर को उत्तरी सागर से जोडती है देखिए बाल्टिक सागर को उत्तरी सागर से जोडती है वो कील नहर कौन सी नहर है वो कील नहर अगला प्रशन देखते हैं अधिकांस मौसम परिवरतन निम्लिकित में से कौन सी पारत से घटित होते हैं देखे अधिकांस जो मौसम परिवरतन होते हैं वो अधिकतर छोब मंडल से होते हैं सारी मौसम सम्बंदी जो घटनाएं होती है वो इसी छोब मंदल में होती है कहाँ पर हो तिह चोब मंदल के flavored अगला प्रशन देखते हैं कि स बूजान नमबर का प्रशन देखते हैं 75 नमबर का प्रश्ण क्या कहता है ये दंड कार्णिया परियोजना में दंड कार्णिया परियोजना में सामिल राज कौन से हैं बताईए कौन से हैं ये हैं आंधर परदेश, मद्धे परदेश और उरिशा कौन से हैं दंड कार्णिया परियोजना में अंदर प्रदेश, मद्दे प्रदेश और उईशा अगला प्रशन है, 76 नमबर का प्रशन है निमले कित मैंसे किस हेमाली परवत सरंखला की उचाई सबसे कम है इनमेंसे बताईए किस की सबसे कम है, तो यह है सिवालिक की सिभाले भी वह सब से उंचाईज की इसकी कम है चलिए अगला प्रस्ण देखते है एक ट्रैक्फिक सिग्णल का रंग लाल क्या होता है बताईए लाल रंग देखनें में अच्छा लगता है गलत है भई लाल रंग का प्रिक्ड़ेणिंट न्यूंतम होता है लाल लंग का प्रिक्डिन अधिक्तम होता है लाल लंग जल्दी खराब नहीं होता पहले इसको काट दोनों मैं से जल्दी से बताईए कौन सा है तो यह हो जाएगा भी लाल लंग का जो प्रिक्डिन होता है वो नहीं उन्तम होता है प्रिक्डिन का मतलब समझते हो कम फैलना दूर तक दिखाए थे ना चलिए अगला प्रशन अठत्तवा प्रशन देखते हैं बेपदार जो सरीर में ब्रद्धी और नई कोशिकाओं का निर्मान करते हैं किरने के लिए अवश्चक होते हैं क्या कहलते हैं अगला प्रशन है जैरंटोलोजी निम्न में से किसके अध्यान से संबन देता है बताए जैरंटोलोजी यह है बूढ़ों के अध्यान से यह व्रद्ध के अध्यान से चलिए निम्न में से अस्षीवा प्रशन देखते है निम्न में से कौन सा यंत्र बिधुत उर्जा को यंत्री कूर्जा में बदलता है देखे इंपोर्टन्ट है यह इंपोर्टन्ट है इसको याद अख लेना बिधुत उर्जा को यंत्री कूर्जा में बदलता है कौन बदलता है बिधुत उर्जा को यंत्री कूर्जा में यह लौड्ड स्पीकर का काम है, बिद्धुद उर्जा को साूंड उर्जां बदलना, चलिए, इंपरूटन्ट है, पूछ लिया जाता है, अगला परशन है, हैजे के टीके का अविश्कार कौन था, बताहिए, कौन था अजे के टीविका, टीके का अविश्कार उच, ये थी रा कोमा किस अंग की बीमारी है देखिए सब को पता है यह अंग की बीमारी है अगला प्रशन है खाद में आयोडीन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है सिंपल है देखिए खाद में आयोडीन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है तो यह अता घहिंगा रोग कौन सा घहिंगा देखिए इस तरह से ही प्रशन पूछ ले जाते हैं इजी इजी ताकि संतुलन बना रहा है परिक्षा का वो थोड़े उपर टफ कर देता है पहाडों पर खाना देर से क्यों पकता देगे कितना अच्छा और important question बताई क्यों पकता जल्दी पहाडों पर ठंड होने लगती है गलत पहाडों पर हवा ना होने से गलत पहाडों पर हवा का दवाब अधिक होने से कुछ लग रहा ठीक ठीक गलत है ये भी पहाडों पर हवा का दवाब कम होने से दवाब का इसमें फंडा था उपर जो है बायू मंडिरे दाब कम होता है इसलिए खाना देर में पकता है चलिए अगला देखते हैं डाइनमो बदलता है क्या करता है डाइनमो डाइनमो का काम क्या है या अंतरी कूर्जा को बिद्धितूर्जा में चेंज करना क्या है डाइनमु का काम या अंत्रीक उर्जा या पर काइनेटिक एनर्जी को इलेक्टिक एनर्जी में चेंज करना डाइनमु का काम है 86 परश्ण है बरतमान में भारत में बोए गए 6 तरफल या फिर कल्टिवेटेड एरिया कि कितने प्रतिशत छेत पर सिचाई सुविदा उपलब्द है पताईए भारत में कितने प्रतिशत कल्टिवेटेड एरिया पर सिचाई सुविदा उपलब्द है तो करक्ट आंसर जागा 35 प्रतिशत कितनी 35 प्रतिशत अगला प्रश्ण है लाल रक्त कड़िकाओं का जीवन काल कितना होता बताईए लाल रक्त कड़िकाओं का जीवन काल होता है 120 दिन या प्रश्ण में कभी कभी 100 से 120 दिन दिया हो ना तो वो भी सही कर देना 100 से 120 दिन नेक्स्ट 88 अनुवान सिक्ता का जनब कौन कहा जाता है सिंपल है ग्रेगर जॉन मेंडल को अनुवान सिक्ता का जनब कहा जाता है क्योंकि इन्हों ने अनुवान सिक्ता की नियम दिये थे अगला प्रश्ण है भेस पीलिया से कौन सा अंग प्रभावित होता है यह होता है यह क्रट जिसको बोलते हैं लीवर, अगला प्रश्ण है मनुस्री के सरीर में कितना रखता पाया जाता है तो सबको पता होना चाहिए मनुस्री के सरी में या पने सरी में 5-6 लिटर रूधर पाया जाता है अगला है फ्यूज का तार बना होता है किसका बना होता है फ्यूज वायर किसका बना होता है देखिए तांबे का तो बना नहीं होता है टिन का भी नहीं होता है सीजे का यह नहीं होता यह होता लैडर टिन का किसका पूछा जा सकता है नेक्स्ट है बायानवा किसी बस्तु के संबेग परिवर्तन की दर उस बस्तु पर आरोपित बलके समानुपाती होती है तथा संबेग परिवर्तन बलकी दिसा में होता है यह न्यूटन गती का कौन सा नियम है बता दीजे कौन सा नियम है यह दूसरा नियम है कौन सा नियम है दूसरा नियम है दूसर है याद रखना अगला है मोम का गलनांक दाब बढ़ाने पर बढ़ जाएगा नेक्स्ट है केंद्रिय भवन अनुसंधान संस्थान कहां इस्तित है यह रूड़की में केंद्रिय भवन अनुसंधान संस्थान कहां है रूड़की में इंपोर्टन अगला है कंप्यूटर में password सुरक्षा करता है क्या सुरक्षा करता है पासवर्ड computer ने बताइए hardware के पुराने पढ़ने से software की तुरूटियों से गलत तंत्र के अनाधिकरत अभी गमने से बिल्कुल सही है तंत्र का जो जो इसका तंत्र है सिस्टा में उसका अनाधिकरत अभी गमन ना हो पाए इसलिए जो पासवर्ड है उस सुरक्षा करता है कंप्यूटर की अठानवा नंबर का प्रश्ण है राजीब गांधी खेल रतन पुरुसकार में कितने रुपे परदान किये जाते हैं कितने रुपे की धनराशी प्रदान की जाती है तो यह है पांच लाग रुपे कितनी पांच लाग रुपे याद रखना अगला प्रश्ण है केंद्रिय खानन अनसंधान संस्थान कहा है बताईए केंद्रिय खानन अनसंधान संस्थान धनबाद मार का गलत्मत करदेना यह है नागपूर में अगला प्रश्न है भारत में सरवादिक सिंचित छेत्र बाला राजज है इन मेंसे बताना जो नीचे अपसन दी है बैंसे तो पजाब है इन मेंसे कौन सा बतागी चल दी यह हो जाएगा उत्तर प्रदेश इस्रो की स्थाबना किसकी आई एस आर ओ इस्रो की स्थाबना एक सो दौबा प्रस्ण देखते हैं क्या कहता है निम्न में किसे नोबल परुषकार परदान नहीं किया गया है किसे नोबल परुषकार परदान नहीं किया गया बताईए देखिए रबिन्ना टेगर को भी मिला है अपने मदर टेरीजा को मिला है क्या बिलकुल मिला है मदर टेरीजा को भी मिला है सी भी रमन को मिला है क्या इनको भी मिला है रमन एफेक्ट के लिए तो किसको नहीं मिला जे एच जे वाबा को नहीं मिला जिनका पुरा नाम होमी जहांगीर भांबा को नोबल प्रसकार नहीं मिला है अगला प्रश्ण है कम्पूटर का मुख्य पटल कहलाता है सिंपल है सबको बताओगा मुख्य पटल कम्पूटर का क्या कहलाता है ये मदर बोर्ड कहलाता है क्या कहलाता है मदर बोर्ड अगला है आर्थिक नियोजन भी से किसमे है बताईए आर्थिक नियोजन भी से यह संबर्ती सूची में पता है संबर्ती सूची में कौन से होते हैं ऐसे कानून या ऐसे बिध्यक जिन पर केंद सरकार राजसरकार दोनों जो कानून बना सकती है, उनको संबर्ती सूची में रखा गया है, जैसे आर्थिक नियोजन पर किन सरकार भी कानून बना सकती है, और राजे सरकार भी कानून बना सकती है, और ऐसे जिन पर कोई कानून नहीं बना सकता, उनको अवसिष्ट में रखा जाता है, किस में? अवसि पर सरकार का स्वामित क्या है सर्विंग शेतर का मतलब बाणिज एभम बैपार पर सरकार का स्वामित चलिए अगला देखते है 106 नमबर का प्रशन क्या कहता है सीमेंट के उत्पादन में किस राज़े का पहला इस्थान है इन में से पहला इस्थान किस तका सीमेंट के उत्पादन में यह है राज़ेस्थान का पहला इस्थान अगला प्रशन है आर्थिक बिकास की माप के लिए निमलिकित में से कौन सी बहतर माप है तो आर्थिक बिकास की माप के लिए राष्टि आय या नेसलन इंकम अगला प्रशन देखते हैं निमलिकित युगमों में से कौन सुमेलित नहीं है तेखिए अमीर खुसरो के सामने लिखा एटा अमीर खुसरो एटा करेक्ट है मिर्जा गालिब आगरा के थे ये भी करेक्ट है जोस मलिहाबाद के थे ये भी करेक्ट है राम परसाद बिसमिल इलावाद के नहीं थे तो इसका अंसर क्या मारोगे आप इसका आंसर मारोगे कौन सा सुमेलित नहीं है तो इसमें D सुमेलित नहीं है तो 108 होगे 109 की तरफ बढ़ते हैं 190 नंबर का प्रश्णी यह है देखो निवेस की दरश्टी से भारत या अथ्रवेस्था का निमलिकित में से सबसे बड़ा उद्दियोग कौन सा है तो यह है इस पात उद्दियोग या आईरन उस्टील इसको बोला जाता है अगला है 110 प्रश्ण के कहता है सुचियां सुमेलित कर कूट का सही उत्तर चेन करना है यहां लोगीद दिये हैं या छेतर दिये हैं अब बताईए इनमें से कौन सा जो है वो सही है या फिर किस से इसका मिलान होगा चलिए बताईए 110 में नंबर का प्रश्ण है न यह तो देखे जो बिरहा है न बिरहा वो पूरवान चल का है कहां का है बिरहा पूरवान चल का है और रसिया कहां का है थोड़ा से छोटा कर लेते हैं ताकि पूरा इसका उप्सन भी दिख जाए चलिए देखिए विरहा जो है न विरहा वो पूरवांचल का है तो देखिए अगर इसको आपको पहले ही पता होगा न तो पूरा आपका कॉशन कार्ट दोगे और जो रसिया है वो कहा है वो बरजभूमी का है रसिया और जो आलहा है आलहा कहा है आलहा बुंदेल खंड का है और जो कजरिया वो कहा है वो आवद का है तो देखिए जो C करेक्ट होगा इसका आपको एगी पता होगा न विरहा पूरवांचल का है आलहा बुंदेल खंड का तो करेक्ट आंसर क्या हो गया इसका सी हो गया चलिए आगे बढ़ते हैं अगला है एक सो ग्यारवा बायू मंडल में कारबन डाई या अकसाइड का प्रतिशत बढ़ जाने पर निमने में से क्या घठित नहीं होगा बताएगे क्या घठित नहीं होगा बायू मंडल में अगर कारबन का प्रसेंट बढ़ जाए तो प्रतिवी गरम हो जाएगी बिल्कुल सही हो जाएगी ध्रोबब और पिगलेगी बिल्कुल पिगलेगी भई ताप, वायू ताप बढ़ जाएगा, बिल्कुल बढ़ जाएगा, समुद्र तल घट जाएगा, गलत, समुद्र तल घट नहीं चाएगा भई, समुद्र तल बढ़ जाएगा, तो C correct है, क्योंकि ये गलत है, अगला प्रश्ण है, निमलिकित मेंसे कौन सा पारिस्तिकी तंत् Simple है, Easy है, Important है, कौन सा पहला है, सामुद्रिक या महासागरिय, अगला है, राजीब गांधी बनने जीव संदक्र पुरुष्कार दिया जाता है, replicated किस छेत्र में दिया जाता है, राजीब गांधी बनने जीव संलंब पुरुष्कार, तो sexy एबढ़ सोच संस्थाओं के निम्ली के तमें से कौन सा इस्थान अब तक इस्थाफित जैब मंडल अलेक्स की दिस्थानों में नहीं है कौन सा नहीं है बताएए ग्रेट निकौरवार भी है नंदा देवी भी है सुंदर बन भी है लेकिन कच्छी की खाड़ी नहीं है चली 115 प्रशन की तरह बढ़ते हैं क्या कहता है 115 प्रशन जीवों के परिस्तिक कारकों का योग परियावरण है जीवों के जो परिस्तिक कारक है उनका योग परियावरण है यह कथन किसका है तो किसका कथन है यह है एफिटिंग का किसका A-Fitting नेक्स्ट है निम्नांकित बिधानों में से कौन सा एक परियाबरन सुरक्षा के बिसे में व्यवहरत नहीं है मतलब एक जो है वो गलत है उसका जो मिलान है गलत है कौन सा है वो लोकदायत बीमा अधिनियम 1991 सही है पतन बिधी संसोदन अधिनियम 1997 सही है पन संरक्षन अधिनियम 1981 सही है जल उपकार अधिनियम 1977 नहीं है तो ए हो जाएगा इसका आंसर एक सो सत्रवा प्रशन क्या कहता देखते है निम्निकित भारती राज्यों में से किस एक का कुल बन शेतर नियुनता में बताई किसका कुल बन शेतर नियुनता में इन में से देखी हरियाना का है कुल बन शेतर के हिसाब से ऐसे मतलगा देना कि गोगा का होगा ये सबसे छोटा है कुल बन शेतर उसके जो एरिये का वो किसका हरियाना का क्या हो जाएगा एक सो सत्रे का सी अगला प्रशन देखते हैं 188 प्रशन की तरह बढ़ते हैं समाप्ति की ओर है पूरा टेस्ट उत्तर प्रदेश निम्न फसलों का देश फिर से बढ़ते हैं उत्तर प्रदेश निम्न में से किन फसलों का देश में सबसे बड़ा उत्पादक है यह है प्रशन यह सबसे लिखा है आलू गन्ना चाबल या तमबाकू देखे प्रशन यह भी नहीं है पता है प्रशन क्या है उत्तर प्रदेश निम्न फसलों का देश में सरवाधिक उत्पादन में बड़ा उत्पादक नहीं है इस तरह का प्रशन है तो correct answer हो जाएगा इसका D क्योंकि यहाँ पर जो उत्तर प्रदेश है ना आलू में भी प्रथम है गन्य में भी प्रथम है चावल में भी प्रथम है लेकिन तंबाकु में उत्तर प्रदेश प्रथम नहीं है बड़ा उत्पादक नहीं है देखिए प्रशनी गलत है पता है इसके दो answer है ना तो भारत उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ा उत्तपादक है ना तो भारत चावल में सबसे बड़ा उत्तपादक है और नहीं तंबाकु में सबसे बड़ा उत्तपादक है तमाकू में जब से बड़ा उत्पाद है कि वो अंदर प्रदेश है तो 118 का यहां पर जो आंसर हो जाएगा ना वो दोनों हो जाएगा क्योंकि चाबल उत्पादर में पश्चि मंगाल का पर्थमिस्थान है तो इस तरह के प्रश्ण में क्या करता है आयोगा तो इनको डिलीट कर देता है या फिर इसके दो आंसर सही कर देता है नहीं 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 देखिए तो प्रशनी कुछ और निकला हमने पूरा कबर ही नहीं किया नीचे तो हमने देखा ही नहीं चलिए फिर से पढ़ लेते हैं नीचे तो कूट दिया हुआ है इस पर यह तो नहीं चीज हो गई उत्तर प्रदेश निम्लिकित में से किन फसलों का देश में सबसे बड़ा उत्पादग है तो देखिए आलू का है और गन्ने का है तो पहला और तीसरा सही हो गया अब डी सही हो गया चलिए आगए बढ़ते हैं अगला प्रशन है निम्लिकित में से कौन सा एक सुमेलित नही है बतायए कौन सा एक सुमिलित नहीं है देखिए बायो टेक्निलोजी लखनों में है बताइए बिलकुल है पलस्टिक सिटी कानपुर को कहते है बिलकुल कहते है लेधर टेक्निलोजी पार्क उन्नाओ میں ये भी सही है ट्रोनिक सिटी सेंड नौएडा नहीं क्या है उत्तर परदेश की सबसे लंबी नहर कौंसी यह बताइए उत्तर परदेश की सबसे लंबी नहर है वो है सारदा नहर कौंसी सारदा नहर तो देखिए इनमें अगर उन 15 प्रशनों को कर लेना सीधे सीधे इनमें से एक दो प्रशन अगर कोई जो मैचिंग दा बर्ड में जो मिलाने वाले पूछें इनमें उनमें से सीधा एक प्रस्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् मिल जुए धन्य बाद